Hello and welcome to homemade happiness with Manisha. आज आपके officelunch के लिए एक बहुत ही quick and tasty high protein salad jar की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो घंटों के बाद भी ख़राब नहीं होगा और आप इसे कभी भी कहीं भी इंजॉय कर सकते हैं और ये कंप्लीट मील है। तो आइए देखते हैं इसकी एक क्विक सी रेसिपी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो सबसे पहले salad की ड्रेसिंग बनाएंगे, जिसके लिए मैंने दो बड़े चम्मच एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल ले लिया है और दो बड़े चम्मच ही ले रही हूँ फ्रेश नींबू का रस। साथ ही मैं आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ नमक, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और मैंने दो कलियाँ लहसुन की ली थी जिसको अच्छे से क्रश करके इसमें डाल दिया है। साथ ही मैं एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ मिक्स्ड हर्ब्स या इटालियन सीजनिंग, आधा छोटा चम्मच डाला है ओरेगानो फ्लेक्स, आपके पास नहीं हो तो स्किप कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर। साथ ही एक बहुत ही अच्छे टैंगी टेस्ट के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच मस्टर्ड सॉस, आपके पास डिजॉन मस्टर्ड हो तो वो डाल सकते हैं। और इन सबको हम अच्छे से शेक कर लेंगे ताकि सारी चीज़ें अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। आप चाहें तो ड्रेसिंग को ज़्यादा क्वांटिटी में भी थोड़ा सा बना कर रख सकते हैं फ्रिज में, ताकि आप बहुत आसानी से salad कभी भी प्रिपेयर कर सकते हैं। ये ड्रेसिंग तो हमारी रेडी हो गई है, आप चाहें तो इसे एज इट इज़ यूज़ कर लें। मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच के जितनी धनिया और पुदीने की तीखी वाली चटनी। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे थोड़ा सा टेस्ट इन्हांस हो जाएगा। इसको भी हम अच्छे से मिला लेते हैं। आप इस ड्रेसिंग को स्टोर करके रख सकते हैं रेफ्रिजरेटर में। ड्रेसिंग तो हमारी रेडी हो गई है और इस salad को ना हमें इमीडिएटली नहीं खाना है और इसे हमें कैरी करना है। तो मैंने यहाँ पर एक मेसन जार ले लिया है, आप कोई भी ग्लास की बॉटल ले लें। और उसके बाद मैंने सबसे पहले इसमें डाल दी है ड्रेसिंग। मैंने आधी क्वान्टिटी डाली है क्योंकि मैंने ना ये दो पोर्शन के लिए बनाई थी ये ड्रेसिंग। आप ड्रेसिंग की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आधा कप के जितना डाल रही हूँ बॉईल किए हुए काबुली चने। मैंने काबुली चने को आठ से दस घंटे के लिए रात में भिगा कर रख दिया था और उसके बाद मैंने इसको प्रेशर कुक कर लिया है नमक और हल्दी डालकर, तो एकदम सॉफ्ट बॉयल हो गए हैं। और क्योंकि ये कंप्लीट मील है, मैं इसमें आधा कप के जितना डाल रही हूँ कुक किया हुआ कीनवा। मैंने कीनवा को थोड़ा सा नमक डालकर कुक कर लिया था। एकदम खिला खिला कीनवा बनाने के लिए आप मेरे लेमन कीनवा की रेसिपी को चेक कर सकते हैं, जिसको मैंने प्रेशर कुकर में ही बनाया है। इसके जगह आप कोई और मिलेट्स भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर एक चौथाई कप के जितने टमाटर डाल दिए हैं। मैंने चेरी टोमेटोज़ यूज़ किए हैं, आप रेगुलर भी यूज़ कर सकते हैं। आप salad अपनी मन पसंद का कोई भी डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा सा खीरा डाला है, थोड़ी सी मेरे पास पर्पल वाली पत्ता गोभी थी वो डाल दी है मैंने। साथ ही थोड़े से गाजर के जुलियंस, थोड़ी सी लाल पीली और हरी शिमला मिर्च और थोड़े से कॉर्न भी डाल दिए हैं। आप अपनी चॉइस से किसी भी चीज़ की क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब बस ये ध्यान रखना है कि जो सॉफ्ट वाली वेजिटेबल्स होती है वो उसे हम ऊपर डालेंगे ताकि वो ड्रेसिंग से सॉगी ना हो। और salad को और भी टेस्टी बनाने के लिए थोड़े से इसमें अनार के दाने डाल दिए हैं और साथ ही में थोड़ा सा लेट्यूस डाल दिया है जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया था। ऊपर में सबसे लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी फ्रेश धनिया की पत्तियाँ। और ये लीजिए हमारा salad तैयार है। आप इसे कभी भी कहीं भी इंजॉय कर सकते हैं। अगर आप ऑफिस के लिए लंच के लिए ले जाना चाहते हैं तो आप इसे रात में भी बनाकर रेडी करके रख सकते हैं। बस salad की सीक्वेंस का ध्यान रखेंगे कि जो हमारी लीफी वेजिटेबल्स होती है या सॉगी होने वाले salads होते हैं उसको ड्रेसिंग के कॉन्टैक्ट में नहीं आने देंगे। जैसे मैंने इसमें काला चना डाला है वो उसके फ्लेवर्स को और अच्छे से एब्जॉर्व करेगा ड्रेसिंग के और बहुत ही टेस्टी हो जाएगा। और इसे आप जब भी खाना चाहते हैं इसे किसी बोल में फ्लिप करें ड्रेसिंग को अच्छे से मिक्स करें एंड एंजॉय। आपको आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे ज़रूर शेयर करें ताकि ये High Protein salad jar की रेसिपी को सभी इंजॉय कर सकें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.